मुक्यमंत्री योगी आदितनाथ आज कानून ववस्ता की समिक्षा करेंगे प्रदेश भर के पुलिस और प्रशासन के आलाधिकारी वीडियो कॉन्फरेंसिंग के जरिये इस बैठक में जुडेंगे शाम को साथ बजे होने वाली बैठक में त्योहारों को लेकर सीम योगी आदितनाथ अधिकारियों के साथ चर्चा करेंगे और उन्हें दिशा निर्देश दे सकते हैं दिवाली को लेकर सीम योगी व्यवस्थाओं को चाक्चोबंद करने के साथ ही कानून व्यवस्था को लेकर बेहतर तयारियों के संबंद में दिशा नर्देश दे सकते हैं सीम योगी मिशन रोजगार के तहट आज नियुक्ती पत्र बांटेंगे ग्राम पंचायत अधिकारी ग्राम विकास अधिकारी और समाज कल्यान परिविक्षिकों को नियुक्ती पत्र दिये जाएंगे लक्नों की लोगभवन में सुबह साड़े दस बजे कारिक्रम होगा इस कारिक्रम में सेम योगी 1526 ग्राम पंचायत अधिकारी, 360 ग्राम विकास अधिकारी और 64 समाज कल्यान परिविक्षिकों को नियुक्ती पत्र देंगे इन सभी का चैन उत्तर प्रदेश, अधिनस्त, सेवा चैन आयोग द्वारा किया गया है समाजवादी पार्टी के महास्चेफ श्यपाल यादव ने सरकार पर बेइमानी कर चुनाव जीतने कारोप लगाया है प्रशासन के दम पर चुनाव जीता जा रहा है मेरी सरकार और प्रशासन से अपील है कि चुनाव निश्पक्ष कराएं अगर निश्पक्ष नहीं कराएंगे तो समाजवादी पार्टी के कारकरता बेइमानी नहीं होने देंगे उसके लिए कुछ भी करना पड़ जाए अगर जिश्पक्ष नहीं होने है और फ़स्पक्ष निश्पक्ष कराएंगे निश्पक्ष निश्पक्ष नहीं होने है है उनसे भी हमारे अपलिकर, वो भी निस्पच पारज़सी तुनाव कराएं, वो नहीं कराएंगे तो फिर समाजबारी पार्टी के कार करता बेहिमानी को नहीं होने देंगे, कुछ भी करना पड़, बेहिमानी नहीं होने देंगे. यूपी सरकार के अल्पसंख्यक कल्यान राज्यमंत्री दानेशन साली ने मुक्यमंत्री योगी आधितनात को पत्र लिखा है पत्र में मदर्सा आधुनिकी करन योजना में आ रखी दिक्कतों के बारे में जानकारी दी है मदर्सा आधुनिकी करण योजना को राजिस्तर पर चलाने का नुरोथ किया है फिलाल अभी तक केमर और राजे के सहयोग से मदर्सा आधुनिकी करण योजना चलती आ रखी है लोनी से बीजुपी विधायक नंद किशोर गुजर ने दिली के उपराज जपाल को एक पत्र लिखकर वक्फ की सभी जमीनों को हिंदू राजाओं, किस्तानों और आम जन्मानस की भूमी बताया है नंद किशोर गुजर ने इस मुद्दे की जांच के लिए एक समीती गठित करने की भी मांगती है उन्होंने कहा है कि वक्फ का कब्दा जाकर असली हकदारों को उनकी जमीने लोटाई जाने जाए जो यहां बेहन बेटियों के दुराचार किये, कतलेयाम किये, जोहर करना पड़ा, लाखों लोगों की साधत हुई तो जो उनके पूरवज है, उनकी जमीन पे वक्फ संपती के नाम से कब्जा किया गया जिसमें अंग्रेजों ने तमाम गूजर समाज के गूजरों के गाउं के जिन में इंदिया गेट राश्वती भवनों ने सारा है और उस तेम जो है, उनके साथ भी जाती ही शिप्ट किया गया श्रीकृष्ण जर्मभूमी और शाही इदगा मामले में आज हाई कोट में सुनवाई के बाद मुस्लिम पक्ष की रीकॉल याचिका को खारिच कर दिया गया इस याचिका के खारिच होने के बाद हिंदुवादी नेताओं ने एक दूसरे को मिठाई किलाकर जश्न मनाया दरसल मुस्लिम पक्ष ने कहा था कि सभी मुकदमों की सुनवाई अलग-अलग की जाए इस पर हिंदु पक्ष ने अपतिज जताई थी और आज कल कोट ने सुनवाई के बाद मुस्लिम पक्ष की रीकॉल याचिका को खारिच कर दिया है